समर्स के डाइट में मैंगो इंक्लूड ना हो, ऐसे कैसे हो सकता है? आप चाहे वेट लॉस डाइट पे हो या डायबिटिक डाइट पे, आपको पीसीओएस है या फिर hypothyroidism, mango is completely safe option to include in your diet, but with certain ifs and buts. लेकिन Milk एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि एक कंप्लीट फूड होते हुए भी आजकल हमें अवॉइड करने की सलाह दी जाती है। ऐसा इसलिए कि प्योर ऑर्गेनिक Milk की availability is very difficult. Moreover, milk is a hormonal production and highly insulinogenic. तो हमारी आज की रेसिपी में हम Milk का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, ना ही Refined Sugar यूज़ करेंगे। तो ये रेसिपी एकदम हेल्दी होने वाली है। So without wasting much time, let's jump into the recipe video. So the first step is कि एक बड़े से बॉल में हमने डाले हैं 10 आलमंड्स, 2 फिग्स यानी कि अंजीर, 2 soft dates, 1 tablespoon of melon seeds यानी कि खरबूजे के बीज, 1 टेबलस्पून ऑफ वाटरमेलन सीड्स और इनको फ्रेश पानी से अच्छे से हम वॉश कर लेते हैं। वॉश करने के बाद इनमें थोड़ा सा पानी डालते हैं जिसमें ये सारी चीज़ें सोक हो जाएं और सोक करके 1 घंटे के लिए रख देते हैं। सेकेंड स्टेप रेसिपी का है, इसमें एक छोटे से ग्लास में हम सब्जा सीड्स को, वो भी 1 टेबलस्पून हमने लिया है, सोक करके रख देते हैं। तो ये हो गई हमारी प्री प्रेपरेशन। 1 घंटा पहले या ओवरनाइट भी कर सकते हैं। ओवरनाइट करते हैं तो सोक करके सभी चीज़ों को फ्रिज में स्टोर करें। अब ये हमारे अच्छे से सोक होके फिग्स जो हैं वो फूल गई हैं और डेट्स हमारी और ज़्यादा सॉफ्ट हो गई हैं और डेट में से हम अपने सीड्स को रिमूव कर देते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे 1 ball of mango, diced mango. Mango की क्यूब्स अराउंड 200 ग्राम्स मैंने ली हैं और इन सब चीज़ों को ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड करना है। ये हमारी, अ, स्मूदी का बेस रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सब्जा, जिनको कि हमने सोक करके रखा था। अगर आपके पास सब्जा सीड्स नहीं हैं तो आप चिया सीड्स भी यूज़ कर सकते हैं। पहले मैंने सोचा कि मैं इस पे लेयरिंग करती हूँ सब्जा की, लेकिन फिर मुझे ध्यान आया मेरी डॉटर को इनका जो है दिखना अच्छा नहीं लगता, तो मैंने फिर इसको सारे में मिक्स कर दिया।
गार्निश किया इसको थोड़े से पम्पकिन सीड लेकर और कुछ बचे हुए मैंगो के चंक्स मैंने साइड्स में डाल दिए। ये हमारा रेडी हो गया smoothie bowl. As a meal आप इस स्मूदी बॉल को लेटर यूज़ के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। You can also serve this to the guest as a dessert in place of ice cream. आपके गेस्ट भी मोटिवेट होंगे हेल्दी ईटिंग के लिए। इसी तरह की innovative and simple recipes and health content के लिए आप हमें फॉलो करते रहिए। आपकी क्वेरीज हमें कमेंट्स में लिख के भेजिए, will definitely solve. Thank you for watching.